दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर उपस्थित हूँ ग्राम समाज एवं विकास से संबंधित क्वेश्चंस को लेके, जो कि आपके लेखपाल के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें हम ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित जितने भी बिंदु हैं तथा ग्राम समाज से एवं विकास से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं, उसके लगभग सौ क्वेश्चन जो कि रिपीटेड क्वेश्चन है, जो बार बार पूछे जाते हैं, वो आपके सामने लाए हैं दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगर आप इसे दस परसेंट भी कुछ सीखते हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ ताकि लोगों को भी मदद मिल सके। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों कि ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित बिंदुओं के बारे में पढ़ते हैं। और ये हम चार सेट में लगभग सौ क्वेश्चन को लेके आएँगे जो कि रिपीटेड क्वेश्चन है, जो कि हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि पूछे ही जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कि भारत का सर्वप्रमुख सबसे अधिक रबड़ उत्पादक राज्य कौन सा है? वो है केरल। ठीक है, भारत का सर्वप्रमुख रबड़ उत्पादक राज्य कौन सा है? केरल। भारत में आम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक आम का उत्पादन होता है। प्याज उत्पादन में भारत का, का अग्रणी राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। ठीक है, प्याज उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। भारत में गन्ने की सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश। जी जी दोस्तों, लेखपाल उत्तर प्रदेश लेखपाल का आया हुआ तो लेखपाल उत्तर प्रदेश से भी बहुत सारे क्वेश्चंस रहेंगे जो कि आपको पूछे जाएँगे। तो भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में होता है। भारत में मसालों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? ये सबसे अधिक रिपीटेड क्वेश्चन है जो हर लगभग हर जनरल साइंस के क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो भारत में मसालों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो वो होता है केरल में। केरल को मसालों का राज्य भी कहा जाता है। और विश्व के चाय निर्यातक देशों में भारत का स्थान, देखिए निर्यातक देशों में भारत का स्थान चौथा है और जबकि चाय उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान पहला है। तो इस चीज़ में हम कंफ्यूज नहीं होंगे, चाय निर्यातक देशों में भारत का स्थान चौथा है जबकि चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि मोटे अनाजों का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो हमारा भारत। मोटे अनाजों का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश हमारा भारत है। आलू उत्पादन के म, आ, मामले में भारत विश्व में स्थान रखता है कौन सा? पांचवा। तो आलू उत्पादन के मामले में भारत विश्व में पांचवा स्थान रखता है। इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध किससे है? जब हरित क्रांति, नीली क्रांति, श्वेत क्रांति तीनों मिल जाती हैं तो उनका संबंध किससे हो जाता है? इंद्रधनुषी क्रांति का से संबंध हो जाता है। तो इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध हरित क्रांति और नीली क्रांति और श्वेत क्रांति से है। ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है जो कि बहुत बार रिपीट होता है। और अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? 1965 से लेकर 1966 तक। ठीक है, इस इस वर्ष में उपज को कैसे अधिक किया जाए तो उसके लिए कार्यक्रम को प्रारंभ किया था तो किया गया था। तो अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो उन्नीस से छियासठ में। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान की परियोजना की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठासी में। नाबार्ड एक शीर्ष वित्तीय संस्था है जो बनी है। नाबार्ड हमारा किस चीज़ के लिए बने? कृषि एवं ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र के विकास हेतु। कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्र के विकास हेतु जो हमारी संस्था बनी गई है, जो एक वित्तीय संस्था है जो कि पैसे प्रोवाइड कराती है, वो कौन सी है? नाबार्ड। नाबार्ड एक बैंक है जिसे हम ग्रामीण बैंक ग्रामीण क्षेत्र एवं विकास के लिए बैंक भी कह सकते हैं। तो सघन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में सघन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम शुरू किया गया था। केंद्रीय धान संस्थान कटक के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अति उत्तम धान का नाम नामकरण हुआ था, जिसका नाम था लुनिश्री। लुनिश्री हमारा विश्व का प्रथम अति उत्तम धान है, जिसका नामकरण केंद्रीय धान संस्थान कटक में हुआ था वैज्ञानिकों द्वारा। नेक्स्ट हमारा क्या है कि केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो इसे हम कहाँ पे ये? कुफरी में। केंद्रीय आलू संस्थान अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? कुफरी में। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान कहाँ लगाए गए थे? तो ये है चिकमंग चिकमंगलूर जिले में, ठीक है, चिकमंगलूर जिले में हमारा अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे। पूंजीवादी खेती किन देशों में प्रचलित है? पूंजीवादी खेती जो है ब्रिटेन एवं संयुक्त राज्य अमेरिका, इन देशों में पूंजीवादी खेती काफ़ी प्रचलित है। बाढ़ प्र, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती की जाती है? तो बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में दियारा नाम दियारा खेती की जाती है, जिनको दियारा नाम दिया गया है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। भारत का सबसे अधिक सब्जी उत्पादक देश कौन सा है? सबसे अधिक सॉरी, विश्व का सबसे अधिक सब्जी उत्पादक देश कौन सा है? हमारा भारत। तो इस चीज़ को हम ध्यान रखेंगे, विश्व में सबसे अधिक जो सब्जी का उत्पादन करता है देश वो कौन सा है? हमारा भारत है। उत्तर प्रदेश के पूर्व किस नाम से जाना जाते थे? ये भी क्वेश्चन देखिए बहुत बारी पूछा गया। उत्तर प्रदेश को पूर्व हम किस नाम से जानते थे? यूनाइटेड प्रोविंस। यूनाइटेड प्रोविंस को उत्तर प्रदेश के पूर्व नाम से जाना जाता था। पूर्व में हम उत्तर प्रदेश को यूनाइटेड प्रोविंस नाम से ही जाने जा, जानते थे। दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। सर थॉमस मुनरो ने किस भू राजस्व में से बंदोबस्त संबंधित थे? किस बंदोबस्त से संबंधित थे भू राजस्व के? तो रैयतवाड़ी बंदोबस्त से संबंधित थे सर थॉमस मुनरो। ठीक है, उत्तर प्रदेश संपूर्ण भारत का कितना खाद्यान्न उत्पादित करता है? तो संपूर्ण भारत का खाद्यान्न उत्तर प्रदेश 21 प्रतिशत उत्तर प्रदेश उत्पादित करता है, जो कि संपूर्ण भारत का खाद्यान्न का 21 प्रतिशत उत्पादित करता है। तो ये थे 25 क्वेश्चन दोस्तों, इसके लगभग चार सेट हम आपके सामने लाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगर आप इस इस वीडियो से 10 परसेंट बीस परसेंट भी सीखते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।